Assalam O Alaikum Freinds, this is Usman from tech talk. और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि WhatsApp Free kyu hai, मींस हमें WhatsApp पर किसी भी तरह की कोई ऐड देखने को क्यों नहीं मिलती। या अगर बात कर ली जाए सर्विस चार्जेस की, तो हमें WhatsApp को उसकी सर्विस जो हमें वो प्रोवाइड करता है उसके एवज कोई भी चार्जेस क्यों नहीं पे करने पड़ते। और अगर बात कर ली जाए WhatsApp के सिमिलर एप्लीकेशन की जो कि मैसेजिंग एप्लीकेशन है, या किसी सोशल मीडिया की बात कर ली जाए तो वहां पर या तो हमें Ads देखने को मिलती हैं या हम उनके सर्विसेज के एवज उनको कोई चार्जेस पे कर रहे होते हैं, जिससे कि वो कंपनीज पैसे बना रही होती हैं। लेकिन अगर बात कर लीजिए WhatsApp की, तो WhatsApp के सिनेरियो में ना तो हमें कोई Ads देखने को मिलती हैं, ना ही हम WhatsApp को कुछ चार्जेस पे करते हैं। तो बेसिकली क्वेश्चन ये है कि WhatsApp पैसे कहां से बनाती है। अगर तो आपके माइंड में भी ये क्वेश्चन है तो आज की इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में मैं इसी क्वेश्चन का आंसर देने वाला हूं। लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। तो इस क्वेश्चन का आंसर देने से पहले WhatsApp की थोड़ी सी हिस्ट्री को डिस्कस कर लेते हैं कि WhatsApp कब बना, WhatsApp आज तक कैसे चल रहा था, अगर ये पैसे नहीं बनाते थे तो ये कैसे चल रहा था। तो WhatsApp को सबसे पहले 2009 में ब्रायन एक्टन और जेन कॉम, इन ये दोनों फाउंडर्स थे WhatsApp के, जिन्होंने WhatsApp को बनाया, जो WhatsApp का बेसिकली आइडिया लेकर आए। ये याहू के एम्प्लॉयज थे पहले, फिर याहू से इन्हें निकाल दिया गया। उसके बाद इन्होंने फेसबुक में जॉब के लिए अप्लाई भी किया, लेकिन वहां से इन्हें रिजेक्ट कर दिया गया। तो उसके बाद इन्हें एक आइडिया आया कि क्यों ना एक ऐसी मैसेजिंग ऐप होनी चाहिए कि जिसे मोबाइल में यूज करते हुए इंटरनेट के जरिए एक मोबाइल से दूसरे मोबाइल में मैसेज सेंड किया जा सके। क्योंकि आपको पता होगा कि बहुत पहले याहू का एक मैसेंजर होता था जो कि बहुत ही पॉपुलर था लोगों में, क्योंकि ये दोनों इंसान याहू के एम्प्लॉयज थे और याहू का मैसेंजर लोगों में बहुत ज्यादा पॉपुलर था, इसलिए इन्हें ऐसा आइडिया आया। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने जो सबसे पहला WhatsApp क्रिएट किया था वो सिर्फ और सिर्फ एप्पल के ऐप स्टोर के लिए था। और इसका आइडिया इतना सिंपल था कि उससे पहले जो जितने भी मैसेंजर्स थे, अगर बात कर लीजिए याहू मैसेंजर की, या अगर लोग फेसबुक को यूज करते थे मैसेज सेंड या रिसीव करने के लिए, तो वहां पर आपको प्रॉपर एक आईडी बनानी पड़ती थी, एक रजिस्ट्रेशन करनी पड़ती थी, जो कि बहुत ही लॉन्ग प्रोसीजर था। लेकिन यहां पर इन्होंने WhatsApp में बहुत ही शॉर्ट प्रोसीजर इंट्रोड्यूस करवाया। आपने सिंपल अपना मोबाइल नंबर वहां पे एंटर करते हैं और उसके बाद आपको एक वेरिफिकेशन कोड आता है आपके नंबर पर और आप सिंपल से रजिस्ट्रेशन आपकी कंप्लीट हो जाती है। तो इन्होंने एक बहुत ही सिंपल रजिस्ट्रेशन का मेथड इंट्रोड्यूस करवाया कि जिसको एक कोई भी आम सा बंदा भी यूज करके रजिस्ट्रेशन कर सकता था और उसके बाद WhatsApp को यूज कर सकता था। तो इसलिए WhatsApp बहुत ही ज्यादा पॉपुलर होने लगा लोगों में। और 2011 के स्टार्ट में सिर्फ 2 साल के अरसे में WhatsApp का शुमार एप्पल के ऐप स्टोर में टॉप 20 एप्लीकेशंस में होने लगा। WhatsApp इस कदर पॉपुलर हो चुका था लोगों में। लेकिन अगर बात कर लीजिए WhatsApp की अर्निंग की, तो WhatsApp अभी तक के लिए कुछ भी अर्न नहीं कर रहा था। WhatsApp के अभी तक अर्निंग का जो रिसोर्स था वो कुछ भी नहीं था। बट WhatsApp की ऑडियंस क्योंकि 2 साल के अरसे में बहुत ज्यादा हो चुकी थी, तो WhatsApp की टीम के लिए WhatsApp की ऑडियंस का डाटा को सेव रखना, उसको मेंटेन रखना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता जा रहा था क्योंकि ये बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होता जा रहा था। तो किसी भी एप्लीकेशन या किसी भी वेबसाइट को अपने यूजर्स का डाटा स्टोर करने के लिए सर्वर्स रिक्वायर्ड होते हैं। तो सर्वर्स फ्री में तो नहीं आते, सर्वर्स के लिए आपको सर्वर्स की कंपनीज को पे करना पड़ता है। तो फिर क्या हुआ, WhatsApp की पॉपुलैरिटी को देखते हुए सीक्वा कैपिटल नाम की एक कंपनी है जो कि अमेरिकन बेस्ड कंपनी है, उन्होंने WhatsApp में आठ मिलियन इन्वेस्ट किए। बट उन्होंने आठ मिलियन इन्वेस्ट तो किए, लेकिन फिर भी हमें WhatsApp में किसी तरह की कोई भी Ads देखने को नहीं मिली। तो फिर क्या हुआ, तीन साल तक तो ये काम ऐसे ही चलता रहा और फिर फेसबुक आया और फेसबुक ने WhatsApp को एक्वायर कर लिया 19 बिलियन डॉलर्स के इवज। जब WhatsApp के यूजर 1 बिलियन थे तो फेसबुक ने इसे एक्वायर किया 19 बिलियन के इवज। अगर थोड़ी कैलकुलेशन की बात की जाए तो फेसबुक ने WhatsApp की टीम को एक यूजर के इवज 19 डॉलर दिए। तो सीक्वा कैपिटल ने जो 8 मिलियन इन्वेस्ट किए थे WhatsApp में, तो यहां पर सीक्वा कैपिटल के लिए 5000 गुना ज्यादा प्रॉफिट था। तो इस तरह से फेसबुक ने इजीली इसे एक्वायर कर लिया WhatsApp को, लेकिन उसके जो को फाउंडर्स थे उन्हें शेयर्स मिल गए फेसबुक में, तो फेसबुक ने इसे एक्वायर कर लिया। बट फिर भी हमें WhatsApp में किसी भी तरह की कोई भी Ads देखने को नहीं मिली। तो फेसबुक ने इतनी बड़ी रकम क्यों अदा की? तो फेसबुक की कोई ना कोई प्लानिंग तो होगी। तो अगर फेसबुक की प्लानिंग की बात सुनने आप तो आप एक दफा अपना सर पकड़ के बैठ जाएंगे कि फेसबुक की प्लानिंग इतनी बड़ी थी। फेसबुक ने जहां पर WhatsApp को एक्वायर किया वहां पर फेसबुक ने Instagram को भी बाय कर लिया। तो ये दोनों बहुत ही कम वक्त में बहुत ज्यादा पॉपुलर होने वाले सोशल मीडिया थे। अगर Instagram की बात की जाए तो वो सोशल मीडिया था और अगर WhatsApp की बात की जाए तो ये मैसेजिंग ऐप थी। तो ये दोनों ऐसी एप्लीकेशन थी जो कि बहुत थोड़े टाइम में बहुत ज्यादा पॉपुलर हो चुकी थी और बहुत ज्यादा लोग इसे यूज करते थे। तो फेसबुक ने क्या किया, इन दोनों को बाय कर लिया और उसके बाद फेसबुक की जो करंट ऑडियंस थी जो अभी भी चल रही है फेसबुक की ऑडियंस, वो 3.7 बिलियन यूजर्स हैं जो इसके एक्टिव यूजर्स हैं। अगर बात कर ली जाए तो ये तकरीबन आधी दुनिया बनती है जो फेसबुक के करंट यूजर्स हैं। फेसबुक के बाद इतनी बड़ी ऑडियंस आ गई तो फेसबुक ने जो WhatsApp में पैसे इन्वेस्ट किए थे, अब मैं आपको बताता हूं कि फेसबुक उसे कैसे रिटर्न में कैसे लेगा। फेसबुक उसे बहुत ही बड़े मार्जिन से रिटर्न मिलेगा। कैसे? तो यहां पर बात कर लीजिए क्रिप्टो करेंसी की। फेसबुक क्रिप्टो करेंसी को यूज करने वाला है। अगर आपको क्रिप्टो करेंसी का नहीं पता तो मैं आप लोगों को बता दूं, रफली थोड़ा सा आइडिया दे देता हूं इस वीडियो में। क्रिप्टो करेंसी एक डिजिटल करेंसी है। अगर बात कर लीजिए हमारी दुनिया की तो यहां पर पेपर करेंसी चलती है, जैसे कि पाकिस्तान में रुपीज चलते हैं, इंडिया में भी रुपीज चलते हैं, चाइना में यान चलते हैं और यूएसए में डॉलर्स चलते हैं। तो ये पेपर करेंसी है। पेपर करेंसी को तो हम फिजिकली उसे टच कर सकते हैं, उसे देख सकते हैं, लेकिन जो क्रिप्टो करेंसी है उसे हम फिजिकली टच नहीं कर सकते क्योंकि ये हमारे मोबाइल में होती है, हमारे कंप्यूटर में होती है। बेसिकली ये एक एप्लीकेशन होती है जिसे वॉलेट कहते हैं, वहां पर स्टोर होती है। इसे माइन किया जाता है। इसे माइन कैसे करते हैं? इसे माइन करने के लिए कंप्यूटर्स का यूज किया जाता है, ग्राफिक कार्ड्स का यूज किया जाता है, तो उनको यूज करते हुए इस क्रिप्टो करेंसी को माइन किया जाता है। लेकिन अभी तक के लिए मार्केट में जितनी भी क्रिप्टो करेंसीज हैं वो सारी डिसेंट्रलाइज हैं, उनकी कोई भी मनी ट्रेल नहीं बनती। अगर वो कोई एक यूजर दूसरे यूजर को सेंड करता है, फॉर एग्जाम्पल मेरे पास थोड़ी सी क्रिप्टो करेंसी है तो मेरे पास ये कहां से आई और मैं आगे किसे दूंगा, तो इसकी कोई भी मनी ट्रेल नहीं बनती। इसलिए बहुत सारी कंट्रीज में ये क्रिप्टो करेंसीज बैन होती हैं, लेकिन इसकी एक वैल्यू होती है, ये एग्जिस्ट करती है।
इसको आप यूज कर सकते हैं किसी भी सेल परचेज के लिए। क्रिप्टो करेंसीज बहुत सारी हैं, लेकिन इनमें जो सबसे ज्यादा पॉपुलर है वो बिटकॉइन है, क्योंकि इसे सबसे पहले बनाया गया था। इसे सबसे पहले 2008 में एक जापानीज साइंटिस्ट थे सतोशी नाकामोटो, नाम थोड़ा अजीब सा है लेकिन ऐसा ही कुछ नाम है, ऐसे साइंटिस्ट थे, उन्होंने इसे बनाया था। लेकिन तब तो ये इतना पॉपुलर नहीं था, बट वक्त के साथ साथ ये करेंसी बहुत ज्यादा पॉपुलर होने लगी और इस तरह की और बहुत सारी करेंसीज मार्केट में आने लगी, जैसा कि एथेरियम है, रिपल है, लाइट कॉइन है और इस तरह की बहुत सारी बहुत सारी करेंसीज हैं। बट जो सबसे ज्यादा पॉपुलर क्रिप्टो करेंसी है वो आज भी बिटकॉइन है। बट क्योंकि ये डिसेंट्रलाइज क्रिप्टो करेंसी है, इसकी कोई भी मनी ट्रेल नहीं बनती, इसका कोई भी सेंट्रल बैंक नहीं है जहां पर इसका कोई रिकॉर्ड मौजूद हो, इसलिए बहुत सारी कंट्रीज में ये क्रिप्टो करेंसीज बैन होती हैं। पाकिस्तान में भी बैन है, बट यूके यूएसए में ये करेंसीज अनबैन है, वहां पर आप इसे यूज कर सकते हैं, वहां पर ये लीगल है। तो बेसिकली WhatsApp को खरीदने के पीछे फेसबुक का जो आइडिया था वो आइडिया यही था कि WhatsApp क्रिप्टो करेंसी को यूज करने वाली है। क्रिप्टो करेंसी को WhatsApp कैसे यूज करेगी? WhatsApp अपनी एक क्रिप्टो करेंसी को लॉन्च करने वाली है, लेकिन वो डिसेंट्रलाइज नहीं होगी, उसकी एक मनी ट्रेल बनेगी, जिसे कि फेसबुक कहती है कि इसकी मनी ट्रेल फेसबुक के पास होगी, इसका सेंट्रल बैंक फेसबुक होगा, फेसबुक के पास सारा रिकॉर्ड होगा कि ये कहां से आ रही है, किस बंदे के पास जा रही है, किसके पास आई है तो कहां से आई है, तो इसका सारा रिकॉर्ड फेसबुक के पास होगा। तो यहां पर जो एक रीजन थी ना कि ये डिसेंट्रलाइज करेंसी है, इसका कोई रिकॉर्ड नहीं बनता, जितनी भी करेंसीज थी बिटकॉइन, लाइट कॉइन, तो इनका रिकॉर्ड नहीं बनता, इसलिए बहुत ज्यादा कंट्रीज में ये बैन थी, क्योंकि ये ब्लैक मनी के लिए यूज हो सकती थी और यूज होती भी हैं, इसलिए ये बहुत सारी कंट्रीज में बैन थी। बट फेसबुक क्योंकि वो कहता है कि वो जो अपनी करेंसी लेके आ रहा है, 2018 में फेसबुक ने अपनी क्रिप्टो करेंसी जिसका नाम लिब्रा है उसका व्हाइट पेपर रिलीज कर दिया है, जिसमें फेसबुक ने लिब्रा से रिलेटेड जितनी भी इंफॉर्मेशन थी सारी डिटेल्स उन्होंने उस व्हाइट पेपर में रिलीज कर दी है। उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहां से जाके उसे पढ़ सकते हैं। तो फेसबुक ने अपनी क्रिप्टो करेंसी का व्हाइट पेपर रिलीज कर दिया। उसके बाद फेसबुक करने क्या जा रहा है, फेसबुक के पास ऑलरेडी बहुत बड़ी तादाद में ऑडियंस मौजूद है। फेसबुक ने रिसेंटली WhatsApp में एक फीचर इंट्रोड्यूस करवाया है जो कि अभी के लिए सिर्फ इंडिया और ब्राजील में उन्होंने रिलीज किया है, जिसको यूज करते हुए एक WhatsApp यूजर किसी दूसरे WhatsApp यूजर को पैसे ट्रांसफर कर सकता है, लेकिन ये सिर्फ लोकली ट्रांजैक्शन हो सकती है। अगर बात कर लीजिए इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन की, तो वहां पर ये फीचर काम नहीं करेगा, ये सिर्फ लोकली ट्रांजैक्शन है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं पाकिस्तान में रहता हूं तो मैं पाकिस्तान के ही किसी बंदे को पैसे ट्रांसफर कर सकता हूं। अगर मैं इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन करूंगा तो वहां पर मुझे टैक्स पे करना पड़ेगा। बट लोकली ट्रांजैक्शन की बात की जाए तो वो टोटली फ्री होगी। बट इस फीचर में WhatsApp में आपके जो पैसे आएंगे, आपको सबसे पहले तो अपनी बैंक अकाउंट की डिटेल को ऐड करना पड़ेगा, जिसके थ्रू आप अपने WhatsApp में डिपॉजिट कर सकते हैं और फिर ये आप अपने किसी दोस्त को जो कि WhatsApp को यूज करता है उसे पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं। बट यहां पर फेसबुक का जो मेन आइडिया है, फेसबुक अपनी जो डिजिटल करेंसी है उसको लेके आएगा मैदान में। फेसबुक क्या करेगा, फेसबुक अपनी डिजिटल करेंसी को सारे लोगों को छोटा छोटा गिफ्ट देगा, अबाउट सेवन डॉलर का गिफ्ट दे दे, फाइव डॉलर, टू डॉलर, छोटा सा गिफ्ट दे दे और लोगों को कहे कि आप इसे यूज कर सकते हैं। किसी भी बंदे को जो कि WhatsApp को यूज करता है, और सिर्फ WhatsApp नहीं, जो फेसबुक यूज करता है, जो मैसेंजर यूज करता है, जो Instagram यूज करता है, क्योंकि ये सारी जितनी भी एप्लीकेशन हैं ये सारी फेसबुक की हैं। तो आप इन एप्लीकेशंस को यूज करते हुए फेसबुक की डिजिटल करेंसी के थ्रू कोई भी ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। बट यहाँ पर जो लोकल ट्रांजैक्शन की रिस्ट्रिक्शन थी वो खत्म हो जाएगी जैसे ही आप फेसबुक की करेंसी को यूज करेंगे, क्योंकि ये किसी भी कंट्री की करेंसी नहीं होगी, ये फेसबुक की अपनी करेंसी होगी। फेसबुक खुद इसे माइन करता होगा, फेसबुक खुद इसे कंट्रोल करता होगा। तो फेसबुक की इस करेंसी को यूज करते हुए आप इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस को भी यूज कर सकते हैं। लेकिन फेसबुक की जो डिजिटल करेंसी है वो आपके WhatsApp या आपकी मैसेंजर एप्लीकेशन या Instagram में कैसे आएगी, उसके लिए आपको WhatsApp को पे करना पड़ेगा। आप WhatsApp को पैसे देंगे तो आपकी एप्लीकेशंस में जो डिजिटल करेंसी है वो ऐड हो जाएगी। उसके बाद आप उस डिजिटल करेंसी को कहीं से भी बैठ के किसी भी बंदे को सेंड कर सकते हैं या रिसीव कर सकते हैं। तो फेसबुक का जो बेसिक आइडिया था, जो बेसिक एम था WhatsApp को खरीदने का, वो यही था कि फेसबुक एक बहुत बड़ी तादाद में ऑडियंस गेन करना चाहती थी, क्योंकि ये WhatsApp का जो पेमेंट का फीचर है ये सारी कंट्रीज में एक दफा रोल आउट हो जाए, उसके बाद फेसबुक अपनी डिजिटल करेंसी को रिलीज करेगा और सारे बंदों को छोटे छोटे गिफ्ट देगा कि आप इसको यूज करें। और जैसे वो लोग उसे यूज करेंगे किसी बंदे को देने के लिए, क्योंकि वो फ्री में मिले हैं और फेसबुक के पास उसके सारे रिकॉर्ड्स होंगे, इसलिए वो सारी कंट्रीज में लीगल भी होगी, इसलिए हर बंदा उसे यूज भी कर सकता है। तो वो जो गिफ्ट होगा ना फाइव डॉलर का, वो हर बंदा उसे यूज करेगा और जब एक दफा यूज कर लिया ना तो वो हर बंदे को आदत हो जाएगी। तो हर बंदे को ना सही, लेकिन बहुत बड़ी तादाद में लोगों को ना आदत हो जाएगी उस करेंसी की। तो जैसे ही लोगों को उसकी आदत होगी तो लोग फेसबुक को पैसे अपनी जो पेपर करेंसी है वो दे के फेसबुक की जो डिजिटल करेंसी है उसमें अपने पैसों को कन्वर्ट करवाएंगे और फिर इजीली ट्रांजैक्शन कर सकेंगे। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि फेसबुक ने जो 19 बिलियन डॉलर्स जो खर्चे थे ना वो बहुत ही छोटी अमाउंट थी। फेसबुक का जो ये आइडिया है इसके पीछे जो रेवेन्यू फेसबुक जनरेट करने वाली है वो बहुत ही बड़ा रेवेन्यू है। और अगर ये आइडिया वर्क कर जाता है तो फेसबुक दुनिया की सबसे अमीर कंपनी हो जाएगी। सिर्फ सबसे अमीर नहीं, जो बाकी दुनिया की कंपनीज होंगी ना वो फेसबुक के आसपास भी नहीं आएंगी। फेसबुक इतनी अमीर कंपनी हो जाएगी। तो WhatsApp Free kyu hai या आज तक फ्री क्यों था, तो ये मैंने आप लोगों को बता दिया कि इसके पीछे रीजन क्या है, कि फेसबुक का क्या आइडिया है, क्या एम है। तो इसके अलावा अगर कोई क्वेश्चन आपके माइंड में हो तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। Thank you for watching. Allah.